हम लोग सोचते हैं कि Veg Hakka Noodles घर पे बनाना बहुत कठिन होगा, वैसा टेस्ट नहीं आ पाएगा जो मार्केट में आता है, तो ऐसा नहीं है। ज़रूर हमारा वो टेस्ट आएगा जब हम लोहे की कढ़ाई में बनाएंगे या फिर कोई चाइनीज़ कढ़ाई बड़े मुंह वाली हो उसमें बनाएंगे। तो चाइनीज़ कढ़ाई भी लोहे की ही बनी होती है, तो आपके घर में, सबके घर में लोहे की कढ़ाई होती है, आप उसमें बनाएं और आपका टेस्ट एकदम परफेक्ट आएगा। तो चलिए आज हम लोग सीखते हैं कि कैसे वेज हक्का नूडल आसानी से और झटपट बन जाता है। हमें एक चीज़ का ध्यान होता है जब हम नूडल्स को बॉईल करते हैं, तो नूडल्स बॉईल करना भी हम बताएंगे और किस स्टेज पे हम गैस बंद करके नूडल्स को पानी से निकाल लेंगे ये भी हम यहाँ पे बताने वाले हैं। तो आप ध्यान से देखिए वीडियो को, स्किप ना करें वरना मिस कर जाएंगे। तो अब हम लोग नूडल्स को बॉईल करने के लिए एक बड़े बर्तन में खूब अच्छे से पानी भर लेंगे, जिससे नूडल्स अच्छे से डूब जाए। और पानी जितना अधिक डालेंगे उतना ही बढ़िया हमारा नूडल्स बॉईल होगा, चिपचिपा नहीं होगा। पानी में एक चम्मच तेल और एक चम्मच नमक डाल दें और जब पानी में भाप आने लगे तब हम लोग अपना नूडल्स डालेंगे। और इसे हमें नज़रअंदाज नहीं करना है, इसे हमें देखते हुए बॉईल करना है। हमारी नज़र थोड़ी सी भी इधर उधर हटेगी तो हमारा नूडल्स जो है वो ओवर कुक हो जाएगा और रेस्टोरेंट की तरह हमारा नूडल्स नहीं बन पाएगा। तो इसे ध्यान दे करके बॉईल कर लें। अब नूडल्स को चेक करने के लिए थोड़ा सा नूडल्स का टुकड़ा लेंगे और हाथ, हाथ से उंगली से दबा के देख लेंगे, उसमें बहुत पतला सा धागा आएगा, इसका मतलब कि हमारा नूडल्स कुक हो चुका है। हम निकालेंगे पानी से तब तक वो धागा भी ख़त्म हो जाएगा। तो अब इस स्टेज पे हम लोग अपना नूडल्स निकाल लेंगे पानी से। नूडल्स को हम लोग एक जालीदार थाली में निकालेंगे या जो भी नूडल्स स्टेनर आता है उसमें आप निकाल लीजिए, जिससे एक्स्ट्रा पानी जो हो वो ड्रेन हो जाएगा। और इसके बाद हम लोग इसमें थोड़ा सा फिर से oil डाल के अच्छे से नूडल्स में चारों तरफ मिक्स कर देंगे। इससे होगा क्या कि हमारा नूडल्स थोड़ा सा भी गुंजाइश होगा चिपकने का तो वो चिपकेगा नहीं। वैसे नूडल्स बहुत ही अच्छा परफेक्ट बॉईल हुआ है। इसी तरह से आप भी अपना नूडल्स बॉईल कीजिए। सारा इसमें खेल नूडल्स को बॉईल करने का होता है, तो आप इस तरह से नूडल्स को बॉईल कीजिए, आपका नूडल्स कभी भी चिपकेगा नहीं। और इसमें अब oil मिलाने के बाद हम लोग पंखे में या फ्रिज में रख देंगे 10 से 15 मिनट के लिए, ये ठंडा हो जाएगा। और जब तक ठंडा होगा तब तक हम लोग अपनी सब्जियों की तैयारी कर लेंगे, उन्हें सौटे कर लेंगे और हमारा नूडल्स झटपट तैयार हो जाएगा। अब सब्जियों को फ्राई करने के लिए कढ़ाई में तेल डालकर गर्म होने तक उसमें हम लोग डालेंगे लाल मिर्च, कटा हुआ लहसुन, कटा हुआ या ग्रेट किया हुआ अदरक, हरी मिर्च और उनको थोड़ा सा भूनने के बाद हम लोग डालेंगे अपना कट स्लाइस किया हुआ प्याज।
अब यहाँ पे हमारा अदरक लहसुन भुन चुका है तो हम लोग प्याज डालेंगे और उसे ट्रांसपेरेंट होने तक भुनेंगे। नूडल्स की सब्जियों को बहुत ज़्यादा पकाना नहीं होता है, पाँच से सात मिनट में सारी सब्जियाँ भुनकर रेडी हो जाती हैं। अब प्याज हमारा भुन चुका है, इतना ही हमें प्याज भुनना होता है। तो उसके बाद हम लोग ऐड करेंगे सब्जियों को, जहाँ पे हम गाजर को लंबे और पतले में कट कर लिए हैं, उसके बाद French beans को कट कर लिए हैं, वैसे ही शिमला मिर्च को भी हम कट किए हैं और इनको हम अच्छे से अब भून लेंगे। एक मिनट इन्हें मिलाने और भुनने के बाद हम अपना पत्ता गोभी भी ऐड करेंगे। और अब सब्जियाँ भून चुकी हैं तो अब हम लोग अपना पत्ता गोभी भी लास्ट में मिला देंगे डाल के। इसे भी डाल के हमें एक मिनट तक ही भुनना है, ज़्यादा नहीं। और जब ये भुन जाएंगी तो हम लोग यहाँ पे डालेंगे दो चम्मच soya sauce, एक चम्मच vinegar और नमक ऐड करेंगे अपने टेस्ट के अनुसार जितना हमें नमक चाहिए। आधा चम्मच के करीब हम लोग ऐड करेंगे इसमें काली मिर्च पाउडर और आधा चम्मच जीरा पाउडर और इन्हें मिक्स डाल करके अच्छे से मिक्स कर लेंगे। और जब सब्जियां अच्छे से मिक्स हो जाएं तो हम लोग अपना noodles ऐड करेंगे और खूब अच्छे से अपने noodles को मिक्स करेंगे। अब यहाँ पे लगने वाला है पाँच से दस मिनट का टाइम लगेगा, क्योंकि noodles मिक्स करना थोड़ा सा कठिन काम होता है। तो इसे मिक्स कर लेंगे हम लोग अच्छे से, जितना भी टाइम लगे अच्छे से पहले मिक्स करेंगे। आप इस तरह से अपने noodles को छोटे टुकड़ों में कट कर लीजिए तो noodles को मिक्स करना आसान हो जाएगा। मैं noodles को मिक्स कर रही हूँ, तब तक आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और सब्सक्राइब बटन के बगल में बेल आइकन है, उसे प्रेस करना ना भूलिएगा। बेल आइकन प्रेस करने से मेरे वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक पहुंचता रहेगा और आप मेरे वीडियो से कुछ न कुछ नई रेसिपी सीखते रहेंगे। शेयर कर दीजिए, लाइक कर दीजिए, आपके फ्रेंड भी परफेक्ट noodles बनाना सीख लें और आप भी इंजॉय कीजिए। अब noodles मिक्स हो गया है तो हम लोग इसे कर लेते हैं सर्व।